आगे कहते हैं स सांप्रतम अतिप्रीतः प्रयातः। स माने वह जो नालीजंग है, वह जो वृद्ध पुरुष है, सांप्रतम माने ठीक है, ऐसा ही होगा, ऐसा कह करके, अतिप्रीत माने अत्यंत प्रसन्न होकर के, प्रयातः माने चला गया। और अर्थश्चायम यथाचिंतितम अनुष्ठितो अभूत, मतलब अर्थश्चायम, अर्थश्च माने विषयश्च, मतलब उपयुक्त जो, उपर्युक्त जो भी अभी वार्ता की गई थी उस वार्ता को यथाचिंतितम जैसा विचार हमने किया गया था, अनुष्ठितो अभूत वैसा ही प्रयोग में भी लाया गया। मतलब जो भी वार्ता हमने की थी ठीक ठीक वैसा ही सब कुछ हमने कर दिया। और जब ये सब कुछ हो गया तो क्या हुआ, प्रतिदिशम मतलब चारों ओर प्रत्येक दिशा में लोकवादः प्रासर्पत, यह लोकवाद जो है प्रासर्पत माने फैल गया, यह बात फैल गई कि अहो महात्म्यम पतिव्रतानाम, कि अहो यह पतिव्रता का कितना बड़ा महात्म्य है। ठीक है, तो जब वृद्ध नालीजंग के द्वारा प्रसन्नता के साथ जब वह विदा हो गया वृद्ध नालीजंग, और जैसी जैसी बातें इन्होंने की थी, जो भी योजना इन्होंने बनाई थी, वो योजना जो है पूर्ण रूप से सफल हो गई, उसी योजना के अनुसार सारा कार्य संपन्न हो गया। और अब चारों ओर यह प्रवाद फैल गया, यह बात फैल गई कि अहो पतिव्रता धर्म की कितनी प्रबल महिमा है। ठीक है, असी प्रहार एव ही स माला प्रहारस तस्मिन जातः, वह माला का प्रहार जो है तस्मिन माने उस मित्र वर्मा पर जो है असी प्रहार बन गया, मतलब तलवार का प्रहार, खड्ग का प्रहार हो गया। देवी ने मित्र वर्मा पर माला का प्रहार किया और वह उसके लिए खड्ग का प्रहार हो गया। और यदि ऐसा कहा भी जाए, ठीक है, न शक्यम उपधियुक्तम एतत् कर्मेति वक्तुम, कहते हैं ऐसा संभव नहीं है कि यह बात फैल जाए कि लोग ये कहने लगें कि न शक्यम, कि यह जो है संभव नहीं है, उपधियुक्तम यह तो कपट से युक्त, एतत् कर्मम यह सारा कर्म जो है वो कपट से युक्त है, इति वक्तुम, ऐसा कहने के लिए, मतलब ऐसा कहने के लिए ऐसा कोई भी वहाँ पर जो है ऑप्शन नहीं रहेगा उन लोगों के पास। क्यों? क्योंकि कह रहे कि यदि कोई ऐसा नहीं कह सकता कि माला में कोई असर था, ठीक है, और वो ऐसे नहीं हो सकता कि माला से वार किया और वो तलवार का प्रहार बन गया, ऐसा बात नहीं, ऐसी बात नहीं फैलेगी, क्योंकि यतस्तदेव, क्योंकि तदेव उसी माला से दत्तम माने प्रदान की हुई, कहाँ पर, दाम दुहित्रे, दाम माने वह माला, तदेव दाम दत्तम, उसी माला को प्रदान किया गया जब दुहित्रे माने उसकी पुत्री पर, तो वही माला जो मित्रवर्मा के लिए तलवार का प्रहार बन गई थी, खड्ग प्रहार बन गई थी, वही माला उसकी पुत्री के लिए स्तन मंडनम एव, ठीक है, उसके स्तनों का जो है आभूषण बन गई, उसके गले का आभूषण माने आभूषण अलंकार बन गई, तस्यै माने उस बेटी के लिए जातम माने बन गई, न मृत्यु और उसकी मृत्यु नहीं हुई। मतलब यदि कहा जाए कि माला में कोई ऐसा असर था तो ऐसी बात भी नहीं है, क्योंकि उससे मित्रवर्मा को मारकर यह माला देवी ने मंजुवादिनी को दे दी थी और उसने उसे पहन लिया, जिससे कि वह मरी नहीं बल्कि वह माला उसके गले का आभूषण बन गई, अलंकार बन गई। और यो अस्याह, जो भी अस्याह माने इस वसुंधरा देवी की पतिव्रतायाः पतिव्रता की शासनम अतिवर्तते, इसकी आज्ञा का अतिवर्तते माने उल्लंघन करेगा, स भस्मैव भवति, वह भस्म हो जाएगा। ठीक है, वह जो है भस्म हो जाएगा। ऐसी बातें जो है आपने वहां पर कर देनी है। आगे क्या होगा? आगे कहते हैं अथ महाव्रतिवेषेण, मतलब इसके बाद, अथ माने इसके बाद, महाव्रतिवेषेण उस कापालिक के वेश में, माम माने मुझको, मुझ vishrut को, माम च पुत्रम च और अपने पुत्र को भिक्षायै प्रविष्ट, क्योंकि योजना के अनुसार वही होना था, मित्रवर्मा को मर जाना था और उसको पतिव्रता के रूप में स्थापित कर देना था और उसके बाद जो है इनको कापालिक के वेश में जो है वहाँ पर भिक्षा मांगने के लिए आना था। तो उसी योजना के अनुसार अब ये चल रही हैं। तो अब कापालिक के वेश में ही vishrut और उसका पुत्र जो है वो भिक्षा के लिए प्रविष्ट माने प्रवेश हुए। तो उनको इसके बाद जो है महाकापालिक के वेश में मुझे और अपने बेटे को भिक्षा के लिए प्रविष्ट दृष्टवा माने देख करके प्रश्नोत्स्तनी प्रत्युत्थाय हर्षाकुलम अब्रवीत। प्रश्नोत्स्तनी अर्थात जो दूध झरते हुए स्तनों वाली जो रानी है, मतलब वह जो देवी वसुंधरा है, वह प्रत्युत्थाय माने खड़े होकर के, हर्षित होकर के, स्वागत करके हर्षाकुलम अब्रवीत, हर्ष के उद्वेग से आकुलित स्वर में अब्रवीत माने बोली। ठीक है, तो जब उसने अपने बेटे को सामने देखा तो वह उनसे हर्षाकुल होकर के बोली कि भगवान अयम अंजलि, भगवान माने हे तपोधन, अयम अंजलि ही, यह मेरा आपको प्रणाम है। अंजलि माने, अंजलि माने हाथों को जोड़कर हम प्रणाम करते हैं, तो मेरा आपको प्रणाम है। अयम अंजलि, ये मेरे हाथ हैं। अनाथो अयम जनो अनुगृह्यताम, मैं अनाथ हो गई हूँ और इस अनाथ हुए जन माने व्यक्ति की अनुगृह्यता माने अनुग्रहता करो, इस पर एक अनुग्रह करो। ठीक है, मुझ निस्सहाय जन पर अनुग्रह कीजिए, अर्थात यह अनाथ निस्सहाय जन अर्थात मैं अनुग्रहित किया जाए। अस्ति मम एकः स्वप्नः स किम सत्यो न वा।
मेरा एक सपना है, अस्ति मम एक सपना है, मम एक स्वप्न अस्ति, मेरा एक सपना है, स किम सत्यो न वा, क्या वह सत्य होगा या नहीं? ठीक है, इति ऐसा देवी वसुंधरा ने बोला। तो मया उक्तम, तो vishrut ने कहा, अब ये vishrut जो है राजवाहन को बता रहा है सारी बातें। तो मया उक्तम, मैंने भी कहा, मेरे द्वारा ये कहा गया कि फलम अस्या अद्यैव द्रक्ष्यसि इति, कि आज ही उस स्वप्न का फल जो है तुम देखोगी। अद्य एव अस्य फलम, उस स्वप्न का फल अद्य माने आज ही, द्रक्ष्यसि माने आप देखेंगी, इति माने ऐसा। यदि एवं बहुभागधेयम अस्या वो दास्याः, ठीक है, मतलब रानी फिर बोली कि यदि एवं, यदि ऐसा सच हुआ, ठीक है, यदि यह सत्य हुआ तो बहुभागधेयम अस्या वो दास्याः, वह माने आपकी, अस्याः माने इस, दास्याः माने दासी का बहुभागधेयम बहुत बड़ा सौभाग्य है। ठीक है, यदि यह सब कुछ सच हुआ तो यह आपकी इस दासी का परम सौभाग्य है। क्यों अपने आप को दासी कह दिया उन्होंने vishrut की, क्यों? क्योंकि स खलु अस्याः सानाथ्य शंसी स्वप्न है, क्योंकि वह स्वप्न जो होगा, खलु माने निश्चित ही, अस्याः माने इस पुत्री को, सानाथ्य माने सनाथ करने वाला होगा, क्योंकि वह निश्चित ही वह स्वप्न जो है इस पुत्री का सनाथ माने पतियुक्त बनने का सूचक स्वप्न है, माने स्वप्न है। ठीक है, यदि वह सच हुआ तो मैं जो है आप मतलब अपने आप को इतना छोटा कर दिया उन्होंने रानी वसुंधरा ने कि वह मुझ दासी का बहुत बड़ा सौभाग्य होगा, क्योंकि आपने मेरे बेटे को भी बचा दिया और मेरी पुत्री के साथ विवाह करके उसको भी आपने सनाथ कर दिया, तो वह स्वप्न बहुत ही जो है मंगलकारी है, इसलिए उसको सच होना ही चाहिए। तो इति माने इस प्रकार मत दर्शन रागबद्ध साध्वशाम, मतलब मत दर्शन माने मेरे दर्शन से, यहाँ पे ग नहीं है, मेरे दर्शन से रागबद्ध माने राग के कारण, स्नेह के कारण जो उत्पन्न हो गया है स्नेह, मेरे दर्शन, अब वहाँ पर जो है वो भी खड़ी है, मंजुवादिनी भी खड़ी है और उसने मुझे देख लिया है vishrut को और वो भी सब कुछ जानती है। ठीक है, तो मेरे दर्शन से उत्पन्न हुए स्नेह के कारण वह घबराई हुई सा असाध्वसाम, ठीक है, मतलब घबराई हुई लज्जित हुई को मंजुवादिनी, कौन? मंजुवादिनी को प्रणमय्य माने मंजुवादिनी के द्वारा मेरे को प्रणाम करवा के, मंजुवादिनी को मेरे लिए प्रणाम करा के, भूयो अपि सा हर्षगर्भम अब्रवीत, भूयः अपि अर्थात पुनः दोबारा भी वह सा माने वह वसुंधरा हर्षगर्भम अब्रूत, हर्षगर्भम अर्थात अत्यंत हर्षित स्वर से अब्रूत माने बोली। ठीक है, तो मतलब उसके बाद क्या हुआ कि ऐसा कहकर जो vishrut के दर्शन के कारण जिसके हृदय में राग उत्पन्न हो गया है, प्रेम उत्पन्न हो गया है और साध्वस माने घबराहट पैदा हो गई है, ऐसी वह मंजुवादिनी के द्वारा, मंजुवादिनी से मेरे लिए प्रणाम करवा करके वह महारानी वसुंधरा फिर से हर्षपूर्वक बोली कि तच्च एतन मिथ्या सो अयम, कि यदि यह स्वप्न जो है वो मिथ्या माने मिथ्या हुआ तो सो अयम युष्मदीयो, कि यह जो अयम माने यह, सह माने यह, वह जो तुम्हारा बाल कपाली स्वो मया निरोद्धव्य इति। अगर ऐसा यह स्वप्न सच नहीं हुआ तो तुम्हारा यह जो बाल कपाली है, तुम्हारे साथ यह जो कापालिक बालक है, स्व माने वह कल ही, मया माने मेरे द्वारा, निरोद्धव्य माने रोक लिया जाएगा। मतलब मैं इसको फिर नहीं जाने दूँगी, क्योंकि वह तो उसका बेटा है और वो जानती है और बस वो उस योजना के अनुसार काम कर रही है। इसलिए कि अगर तुम्हारा सपना सच नहीं हुआ तो फिर जो है मेरे द्वारा यह बाल कपाली जो आपके साथ ये जो बालक है यह रोक लिया जाएगा, निरोधव्य है इति माने ऐसा। ठीक है। मयापि सस्मितम, और मैं भी जो है मेरे द्वारा भी सस्मितम माने मंदहास के साथ मंजुवादिनी रागलीन दृष्टि लीढ़ है लीढ़ धैर्येण एवं अस्तु, मतलब मेरे द्वारा भी मंदहास के साथ मंजुवादिनी राग लीन दृष्टि, मतलब मंजुवादिनी के प्रेम में लीन दृष्टि, डूबी हुई दृष्टि के कारण समाप्त हुए धैर्य के साथ, ठीक है, लीढ़ धैर्य समाप्त हो गया है धैर्य जिसका मतलब अधीर हो गया है, उस अधीरता से कहा गया मेरे द्वारा भी एवं अस्तु ऐसा ही होगा। इति माने इस प्रकार लब्ध भैक्षो माने भिक्षा पा करके नाली जंगम अकार्य निर्गम्य, नाली जंगम माने उस जो वृद्ध पुरुष जिसको सारी योजना बताई थी उस नालीजंग नामक वृद्ध को आकार्य माने बुला करके ततः च और वहाँ से तम अनुयांतम शनै अपृच्छम, तम माने उस वृद्ध से, वृद्ध को शनै माने धीरे से, अपृच्छम माने मैंने पूछा। मतलब मंजुवादिनी ने जब vishrut को देखा तो vishrut भी उस पर प्रेमासक्त हो गया, तो मंजुवादिनी की प्रेमासक्त दृष्टि के कारण जो है मेरा धैर्य नष्ट हो गया, vishrut ऐसा कह रहा है। और मुस्कुराहट के साथ उसने ऐसा ही कहा, बस इतना ही कहा कि ऐसा ही होगा। और ऐसा कह करके उसने भिक्षा ली और नालीजंग को बुलाकर, उस वृद्ध पुरुष को बुला करके वहाँ से निकल करके शनै शनै पृच्छम मतलब उससे धीरे धीरे, उससे धीरे से यह पूछा कि क्वासौ अल्पायु प्रथितः प्रचंड वर्मा, कि प्रथितः माने प्रसिद्ध, प्रचंड वर्मा माने वह प्रचंड वर्मा जो कि अल्पायु है, जिसकी उम्र अब थोड़ा ही रह गई है, जिसका जीवन थोड़ा ही शेष रह गया है, ऐसा वह अल्पायु प्रसिद्ध प्रचंड वर्मा क्व माने कहाँ है। तो नालीजंग ने मुझे बताया, इति माने इस प्रकार। तो सो अब्रुवूत, वह नालीजंग बोला कि राज्यमिदम मम इति अपास्त शंका है। अपास्त शंका है मतलब जिसकी शंका दूर हो गई है, ठीक है। तो शंका संदेह से रहित होकर वह जो प्रचंड वर्मा है, वह यह सोच रहा है कि राज्यमिदम मम, कि यह राज्य तो मेरा ही है और इसको, इस राज्य को अपना ही मानते हुए वह शंका से रहित होकर राजा स्थान मंडप एवं तिष्ठति। राजास्थान राजा राजस्थान अर्थात जो राज्यसभा है, ठीक है, उस राज्यसभा में ही उपास्य माने माने उपासित होता हुआ, स्तुतियों को सुनता हुआ, किसके द्वारा? कुशीलवों के द्वारा। कुशीलव जो होते हैं वो राजाओं की स्तुतियाँ करते थे, ठीक है, चारण भाट आदि उनको कहा जाता था। तो वह जो प्रचंड नालीजंग बताता है कि वह जो यह राज्य तो मेरा ही है, ऐसा सोचकर निर्भीक होकर वह प्रचंड वर्मा जो है कुशीलवों के द्वारा, गायकों के द्वारा उपासना किया जाता हुआ, प्रसन्न किया जाता हुआ राजा के राजसभा मंडप में ही जो है बैठा है। आगे कहते हैं यदि एवं उद्याने तिष्ठ, यदि एवं मतलब यदि यदि ऐसी बात है तो उद्याने तिष्ठ, तुम इसी उपवन में, तुम इसी उद्यान में तिष्ठ माने ठहरो। जो vishrut है उसने नालीजंग को ऐसा कहा कि यदि ऐसी बात है तो आप इसी उद्यान में, उपवन में ठहरो। इति तम जरंतम आदिश्य, इस प्रकार से तम माने उस, जरंतम माने वृद्ध को, उस नालीजंग को, आदिश्य माने आदेश दे करके, तत्प्राकारैक पार्श्वे, तत् माने उस उपवन की जो प्राकार माने जो दीवार है, चार दीवारी है, पार्श्वे माने उसके बगल में, तो उस वृद्ध को वहीं उपवन में ही ठहरने का आदेश दे करके उस उपवन की चार दीवारी के बगल में जो क्वचित शून्य मठिकायाम, एक शून्य मठिका मतलब जहाँ पर कोई नहीं है, ठीक है, जहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई व्यक्ति नहीं है या फिर वहाँ पर कोई नहीं रहता है, ऐसा एक मठ जो है, ठीक है, एक शून्य मठ में मात्रा माने जो वेश है, वेशभूषा है, कापालिक की वेशभूषा है, उसको समवतार्य माने त्याग करके तदरक्षण नियुक्त राजपुत्र है, और उस कापालिक की वेशभूषा की रक्षा के लिए नियुक्त राजपुत्र है, जो राजपुत्र वहाँ पर जो भास्कर वर्मा है, जो कापालिक के वेश में छोटा बालक है, छोटे बालक का, छोटे बालक ने जिस कापालिक का वेश रूप धारण किया है, ठीक है, वह अनंत वर्मा का पुत्र जो भास्कर वर्मा है, जो वृद्ध नालीजंग के साथ जंगल में मिला था vishrut को, उसको उन वे, उस वेशभूषा की रक्षा के लिए नियुक्त करके तदरक्षण नियुक्त राजपुत्र है, उस राजपुत्र को उस वेशभूषा की रक्षा के लिए नियुक्त करके कृत कुशीलव वेशशील है, कुशीलव अर्थात जो राजा के गीत गाने वाले चारण भाट आदि होते हैं, उनका वेश धारण करके, कृत माने करके, कुशीलव वेश लील है, कुशीलव माने उन चारण जो बंदीजन गायक होते हैं उनका वेश धारण करके प्रचंड वर्माणम एति, प्रचंड वर्माणम अर्थात प्रचंड वर्मा के एत्य माने पास जाकर के अन्वरंजयम माने उसका मनोरंजन किया, उसके लिए उसकी प्रशंसा के गीत जो है गाने लगा। vishrut जो है राजवाहन को बता रहा है। तो फिर जो है वह उस प्रचंड वर्मा के पास ही चला गया और वहाँ जाकर, क्योंकि वह कुशीलवों की सभा में था, तो vishrut ने उन कुशीलवों का ही वेश धारण किया जो कि राजा के गीत आदि गा करके प्रशंसा आदि स्तुति योग्य गीत गीतों को गा करके उसको प्रसन्न किया करते थे। तो वही काम जो है करने के लिए असल में उसकी कोई योजना थी, तो उसी योजना को जो है कार्यान्वित करने के लिए कुशीलवों का वेश धारण करके ही vishrut जो है उसके पास चला गया। आगे कहते हैं अनुरंजित आतपे तु समये, मतलब जो अनुरंजित आतपे, अनुरंजित अर्थात जो लाल है, तो लाल धूप वाले काल में, अर्थात मतलब जिस समय सायंकाल हो रहा होता है, सूर्य डूब रहा होता है, तो सूर्य की रोशनी लाल हो जाती है। तो अनुरंजित आतपे तु समये, ऐसे समय में जिस समय पर आतप जो है, सूर्य की धूप जो है वो अनुरंजित माने लाल हो जाती है, मतलब सायंकाल के समय में जन समाज ज्ञानोपयोगिनी संहृत्य, अर्थात जन समाज जो वहाँ पर जन समूह है, उस जन समूह के ज्ञानोपयोगिनी मतलब उस ज्ञान को बढ़ाने में उपयोगी जो क्रीड़ाएं आदि हैं, कौन कौन सी हैं वो क्रियाएं? क्रीड़ाएं नृत्य गीत नाना रुदितानी, मतलब नृत्य है, गीत है और नाना माने विविध प्रकार के रुदन हैं। हस्त चंक्रमणम ऊर्ध्व पादालात पादापीड़, हस्त चंक्रमणम मतलब हाथों को घुमाना आदि, ठीक है, और ऊर्ध्व पादालात पादापीठ मतलब ऊर्ध्वपाद नाम का नृत्य है, आलातपादन नाम का नृत्य है, तो इस प्रकार के नृत्यों को करके, और वृश्चिक मकर लंघनादीनी, ठीक है, वृश्चिक माने बिच्छू है, बिच्छू के समान चलना, मकर लंघनादीनी मतलब मकर माने मगरमच्छ के समान लंघन करना, तो इस प्रकार के विविध प्रकार के जो है क्रियाएं करके, क्रीड़ाएं करके मत्स्य, और कौन कौन सी क्रियाएं हैं, मत्स्योद्वर्तन आदीनी, ठीक है, मतलब मत्स्य के समान उद्वर्तन माने पलटी खाना, मछली के समान पलटी खाना इत्यादि कारणानि माने कारणों को, क्रियाओं को संहृत्य माने दिखा करके, पुनः आदाय आदाय अर्थात फिर से आदाय आदाय माने ले करके, अब क्या ले करके उसी को बताते हैं आगे, आसन्नवर्ती नाम क्षुरिकाः ताभिः उपहित वर्ष्मा, ठीक है, जो उप उपसन्नवर्ती जो उसके आसपास जो लोग खड़े थे, समीपस्थ लोग हैं, जो रक्षक आदि हैं, उनकी छुरिकाओं को, कटारों को आदाय आदाय माने ले करके ताभी उन छुरियों पर उपहित वर्तमा वर्ष्मा, ठीक है, उपहित माने रख करके क्या वर्ष्म माने अपने शरीर को, मतलब उन छुरियों के द्वारा अपने शरीर को संयुक्त करके, मतलब छुरियों पर शरीर का भार डाल करके इस प्रकार के अनेक प्रकार के अनेक प्रकार के कर्तव्य वह दिखा रहा है उस सभा में, ठीक है। चित्र दुष्कराणी, दुष्कराणी मतलब जो विचित्र हैं या दुस्साध्य हैं, ठीक है। विचित्र, चित्र माने विचित्र और दुष्कराणी माने जो दुस्साध्य हैं, जो कठिनता से करने वाले हैं, करणानि मतलब कर्तव्य आदि हैं, उन कर्तव्यों को, उन कलाओं को, और शेन पातोत्क्रोश पादादि, और कौन कौन से कर्तव्य दिखाए? शेन पात मतलब जो बाज है, ठीक है, बाज की तरह है, और उत्क्रोश पात मतलब उत्क्रोश भी एक पक्षी होता है जो झपट्टा मार के हमला करता है, कुरर पक्षी उसको कहते हैं। तो बाज की तरह और कुरर पक्षी की तरह झपट्टा मारने आदि के जो कर्तव्य हैं आदि नीचा दर्शयन माने दिखाते हुए विंशति चापांतर आलावस्थितस्य, विंशति चापांतर मतलब विंशति माने बीस, चाप माने होता है धनुष, तो बीस धनुषों की दूरी पर अंत, अंतराल अवस्थितम, अंतराल माने दूरी पर, अवस्थितम माने स्थित, तो इस प्रकार की क्रीड़ाओं को दिखाता हुआ अब यहाँ पर बीस दूरी की, बीस धनुषों की दूरी पर, बीस धनुष का मतलब अस्सी हाथ, ठीक है, तो अस्सी हाथ की दूरी पर स्थित अवस्थितस्य प्रचंड वर्मणः, जो प्रचंड वर्मा है उसको छुरिकया एकया, एक छुरी के द्वारा प्रत्युरसब, प्रत्युरस अर्थात एक ही छुरी के द्वारा प्रत्युरसम माने उसका जो वक्षस्थल है उस वक्षस्थल पर प्रहृत्य माने प्रहार करके, अब प्रहार कर दिया। अब जो अनेक प्रकार के कर्तव्य दिखा रहा था कर, vishrut उसकी राजसभा में सायंकाल के समय उनका मनोरंजन करने के लिए, और कर्तव्य दिखाते दिखाते उसने उनकी कटारें ले ली, उनकी छुरियाँ ले ली जो रक्षकगण थे, और कर्तव्य दिखाने के लिए उन पर भी अनेक प्रकार के कर्तव्य दिखाने लगा। और खेल खेल में ही बीस धनुष की दूरी पर मतलब अस्सी हाथ की दूरी पर प्रचंड वर्मा का सिंहासन था, वहाँ पर प्रचंड वर्मा बैठा हुआ था, और इतनी दूर से एक फेंक कर छुरी को फेंक कर उसने vishrut ने प्रहार किया और प्रहार करके प्रचंड वर्मा को मार डाला। अब प्रचंड वर्मा जब मर गया तो उसको vishrut को पकड़ने के लिए जो है सैनिक आए। अब सैनिक कैसे आए और वो क्या बोलने लगे, तो वो कह रहे हैं कि जीव्याद वर्ष सहस्त्रम वसंत भानु। अब वसंत भानु को तो पहले ही मार दिया है, ठीक है, उस पर जहर का जो जहर के की माला उसके शरीर पर डाल करके उसको तो पहले ही मार दिया है। अब यहाँ पर जो राज्य है वो वसंत भानु का ही है, ठीक है, और प्रचंड वर्मा को सौंप दिया गया एक तरह से वहाँ के निवासियों के द्वारा कि आप मन, मंजुवादिनी से विवाह भी कर लीजिए और इस राज्य को जो कि अनाथ हो गया इसको सनाथ कर दीजिए। तो वैसे राज्य जो है वो वसंत भानु का ही है, ठीक है, और उसके जो सैनिक है वो भी वसंत भानु के ही हैं। तो वो अभी भी जो है वो नारे ये लगाए रहे हैं कि वसंत भानु हज़ारों साल तक जिए, हज़ारों साल तक जिए, इस प्रकार के नारे लगाते हुए, इस प्रकार का उद्घोष करते हुए, जीव्यात वर्ष सहस्त्रम वसंत भानु, वर्ष सहस्त्रम सहस्त्र वर्षम, हजारों साल तक जीव्यात मैंने जिए, वसंत भानु मैंने वसंत भानु इति अभिगर्जन, इस प्रकार की गर्जना करते हुए, मदगात्रम उत्कर्तु प्रद्युतासेः, मेरे मदगात्रम, गात्र माने शरीर, मेरे गात्र को, मेरे शरीर को उत्कर्तुम माने काटने के लिए, प्रद्युतासेः मतलब जो उत्सुक हैं, जो उद्युत हैं, ठीक है, तो मेरे शरीर का नाश करने के लिए जो उद्युत हैं, ऐसे उद्यतासेह मतलब तलवार को उठाने वाले, कस्यापि माने किसी, चार भटस्य, चार बोलते हैं गुप्तचर को, तो किसी गुप्तचर रूपी भट माने योद्धा, किसी गुप्तचर रूपी योद्धा के पीवरांश बाहु शिखरम आक्रम्य, पीवरांश बाहु शिखरम, पीवर बोलते हैं जो उसके जो स्थूल स्कंध हैं, ठीक है, तो ऐसे बड़े बड़े कंधों वाली या बड़े बड़े कंधों वाले जो बाहु शिखर हैं, भुजाएं हैं, उन भुजाओं के शिखर भाग पर आक्रम्य माने आक्रमण करके, प्रहार करके, और तावतैव तम विचेति कुर्वन, और इतने एक ही प्रहार से उसको, उस जो गुप्तचर रूपी योद्धा है उसको विचेति कुर्वन माने बेहोश करके, उसको निश्चेष्ट करते हुए, आकुलम च लोकम, और लोकम च आकुलम, जो लोक है, जो घबरा लोग हैं, उन लोगों को, और लोग कैसे हैं, आकुलम माने घबराए हुए हैं। अब लोग घबरा गए, राजा को तो मार दिया, अब उसको पकड़ने के लिए सैनिक आए, तो वो लोग सारे घबरा गए हैं, तो उन सभी घबराए हुए लोगों को उच्चक्षु कुर्वन, उनकी आंखों को ऊपर करता हुआ, ऊर्ध्वनेत्र करता हुआ, ऊर्ध्वनेत्र क्योंकि उन लोगों ने, उन घबराए हुए लोगों ने आंखें ऊपर की ओर क्योंकि, क्योंकि द्विपुरुषोच्छ्रितम प्राकारम अत्यलंघम, द्विपुरुषोच्छ्रितम मतलब दो पुरुषों की, उच्छ्रितम माने लंबाई के बराबर, दो पुरुषों जितनी ऊंचाई वाले प्राकारम माने दीवार को अत्यलंघम मैंने फांद दिया, मैंने मैंने उल्लंघित कर दिया, मैं कूद गया, मैंने इतनी बड़ी दीवार को पार कर लिया। तो मतलब कम से कम दो आदमियों के लंबाई के बराबर जो वहाँ पर दीवार थी उसको फा उसको फांद करके मैं जो है वहाँ से भागने में सफल हो गया।